आज बनाएंगे एकदम सिंपल और टेश्टी सी कटेल की सबजी अगर आप जादा मसाले नहीं खाना पसंद करते तो यह आपको बहुत पसंद आएगी तो चलिए देखते हैं इसे कैसे बनाते हैं इसे बनाने के लिए ना सबसे पहले मैंने आपर आदा केजी कटेल लिया है और इसको अच्छे से धुल कर चोटी चोटी पीसिस में कट करके लिया है और यहां ध्यान रखेगा जो इसके बीज होते हैं उनको चीलिए नहीं तो खाने बड़ा ही दिक्कत करते हैं तो अभी ना मैंने एक बोल लिया है यहापर इसमें मैं कुछ मसाले एट करूंगी बा जादा मसालों का मैंने यूज नहीं किया है आप अपने अकॉर्डिंग थोड़े बहुत मसाले कम यह जादा कर सकते हैं तो यह देखिए मसाले मैंने अच्छे से मिक्स कर लिये हैं अभी ना इधर मिक्स जाल लेंगे इसमें एट कर देंगे प्याज और साथी में इसमें ल अपनी हिसाब से कोई भी तेल ले सकते हैं फिर इसमें एट कर देंगे जो पेश्ट हमने बनाया तलहसन प्याज और अधरक का और इसमें लगाता चलाते हो भून लेंगे तब तक भूनना है जब तक यह इसका कलर है वो चेंज ना हो जाए जब प्यास भून जाएगा तो जो मसाले हमने मिक्स करके पानी में लियते वोट कर देंगे और फिर से लगाता है चलाते हो मसालों को भूनना है वैसी कॉमेंट में बताना आपकी फैबरेट सबजी कौन सी है और आप मेरे वीडियो कहां से देख रहे हैं तो यह देखिए मसाले भून चुके हैं अब इसम मसालों में मिक्स कर दिया है अभी से कबर कर देंगे और कबर करने के बाद इसे पकाना है तो 20-25 मिनट लग जाते हैं धीमी के इस पर पकने में तो यह देखिए सब्जी अच्छे से पक चुकी है अभी हम इसमें कर देंगे बारी कटा हुआ अहरा धनिया और गर्मा गरम से सब्सक्राइब करेंगे तो मैंने इसे लंच के लिए बनाया था तो मैंने तो इसे पक कर दिया है और आप इसे जरूर ट्राइब कीजिएगा इस सिंपल बेसे बहुत ही मज़िदार लगती है और हाँ अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आती है तो वीडियो को लाइक चैन